प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सबको जय मसीह की। मेरे प्रियो, जैसा कि मैंने वादा किया था कि मैं एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं बताऊंगा कि जो भविष्यवाणियाँ और अन्य अन्य भाषा की आशीषें हैं वो बैंड हो चुका है, यानी बंद हो चुका है, अभी नहीं है। तो आज मैं पहला कुरिन्थी तेरह आठ से लेकर तेरह तक आपको समझाने वाला हूँ फुल डिटेल्स में। मैं वादा करता हूँ कि अगर ये वीडियो आप पूरा देखेंगे आप टोटली क्लियर हो जाएंगे कि भविष्यवाणियाँ और अन्य अन्य भाषा का जो आशीष था वो अभी नहीं है, सीज हो गया है, बंद हो गया है। ओके, तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। हाँ, और मैं आपसे विनती करता हूँ कि कृपया करके एक कॉपी और पेन ले लीजिए, जो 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 वचन मैं आपको दूंगा काम आने वाला है इन इन दी फ्यूचर, और आप सुसमाचार सुना सकते हो और एक सही और सत्य शिक्षा लोगों तक बांट सकते हो। तो कृपया करके वीडियो पॉज कीजिए, एक कॉपी और पेन ले लीजिए, वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला कुरिन्थी तेरह आठ से लेकर तेरह तक पढ़ेंगे हम, लेकिन पहले ये पढ़ते हैं, ठीक है। ओके, प्रेम कभी टलता नहीं। यहाँ पर पौलुस क्या बोल रहा है? प्रेम कभी टलता नहीं, भविष्यवाणियाँ हो तो समाप्त हो जाएंगी, भाषाएं हो तो जाती रहेंगी, ज्ञान हो तो मिट जाएगा। यानी यहाँ पर पौलुस बोल रहा है कि जो प्रेम है, जो हम परमेश्वर से और परमेश्वर हमसे प्रेम करता है, वो कभी समाप्त नहीं होगा। प्रेम कभी ख़त्म नहीं होगा, वो हमेशा चलता ही रहेगा। यानी प्रभु हमसे और हम प्रभु से जो प्रेम करते हैं वो सदा काल तक, अनंत काल तक प्रेम बना रहेगा। लेकिन भविष्यवाणियाँ हो तो समाप्त हो जाएंगी, लेकिन जो भविष्यवाणियाँ हैं वो समाप्त हो जाएगी, और जो भाषाएं हैं, भाषाएं भी समाप्त हो जाएंगी, ज्ञान जो है, ज्ञान भी मिट जाएगा। तो पौलुस का यह कहना है कि जो प्रेम है वो कभी समाप्त नहीं होगा, लेकिन भविष्यवाणियाँ और भाषाएं हैं वो समाप्त हो जाएगी। प्रेम कभी नहीं खत्म होगा, लेकिन क्या ऐसी चीज़ है जो खत्म होने वाली है? भविष्यवाणियाँ और अन्य भाषाएं जो है वो सब खत्म हो जाएगा। हाँ, अन्य भाषाएं सब खत्म हो जाएगा, ज्ञान भी खत्म हो जाएगा। और जैसा कि हम ये तेरहवा, ये आठ नौ दस ग्यारह बारह पढ़ने से पहले ये तेरहवा वचन देखिए। पर अब विश्वास, आशा, प्रेम थे, तीनों स्थायी है, पर इनमें सबसे बड़ा प्रेम है। तो जो प्रेम है परमेश्वर और हमारा आपस में जो प्रेम हम करते हैं वो प्रेम सबसे बड़ा है, क्योंकि वो कभी समाप्त नहीं होगा। लेकिन विश्वास भी एक दिन ख़त्म हो जाएगा, आशा भी ख़त्म हो जाएगा। अब विश्वास कब ख़त्म होगा? अभी जो हम प्रभु पे विश्वास करते हैं तो कब ख़त्म होगा विश्वास? विश्वास तब ख़त्म होगा, देखिए प्रेम ख़त्म कभी नहीं होगा, भविष्यवाणियाँ ख़त्म हो जाएगा, बोल रहा है पौलुस, जो कि अभी ख़त्म हो चुका है, वो आगे समझाऊंगा मैं, लेकिन अभी फ़िलहाल ये समझिए कि प्रेम कभी ख़त्म नहीं होगा। जो भविष्यवाणियाँ हैं वो समाप्त हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, और भाषाएं भी, जो अन्य अन्य भाषा या तो अन्य भाषा जो भी मान लो, वो भी ख़त्म हो जाएगा, ज्ञान भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अब तेरहवां वचन, पर अब विश्वास आशा, विश्वास और आशा कब ख़त्म होगा? विश्वास कब ख़त्म होगा हमारा? प्रेम तो सदा काल तक रहेगा, लेकिन विश्वास कब ख़त्म होगा? विश्वास तब ख़त्म होगा जब प्रभु दूसरा बार आएगा रैप्चर के लिए, हमको बादल में उठाएगा, तब हमारा विश्वास भी समाप्त हो जाएगा। क्योंकि देखिए, विश्वास हम कब करते हैं? ये हमारा विश्वास है कि यीशु जब आएगा वो हमें बादलों के पार लेके जाएगा, वो बादलों में लेके जाएगा, ये हमारा विश्वास है ना। लेकिन जब यीशु मसीह आएंगे हमें लेने, तब हमारा विश्वास खत्म हो जाएगा, क्योंकि यीशु आ चुका है ना, तब तो विश्वास खत्म हो जाएगा, विश्वास भी खत्म हो जाएगा। जैसा कि देखिए दूसरा कुरिन्थी पाँच सात में क्या लिखा है, जैसा कि दूसरा कुरिन्थी पाँच सात में क्या लिखा है देखिए, क्योंकि हम रूप को देखकर नहीं पर विश्वास से चलते हैं, हम विश्वास से चलते हैं। लेकिन जब यीशु मसीह आएंगे तो हमारा विश्वास भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा ये विश्वास है कि यीशु आएगा हमें लेने, तो जब यीशु लेने आएगा तो हमारा विश्वास भी खत्म हो जाएगा। अब देखिए यही चीज़ हम पहला पतरस एक नौ में देख सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा, हमारा विश्वास कब खत्म होगा, ठीक है। और अपने विश्वास का प्रतिफल अर्थात आत्माओं का उद्धार प्राप्त करते हो। तो इस वचन में हमें बताया जा रहा है कि हम जो हैं विश्वास का प्रतिफल अर्थात आत्माओं का उद्धार प्राप्त करते हैं। तो जो विश्वास है हमारा कि यीशु आएगा हमें लेने, तो ये इसका प्रतिफल हमें कब मिलेगा? जब यीशु हमें लेने आएगा तो हमारा विश्वास खत्म हो जाएगा। तो जो पहला कुरिन्थी तेरह तेरह में है, पर अब विश्वास, जो विश्वास है वो विश्वास खत्म हो जाएगा जब यीशु मसीह आएगा हमें लेने, ओके। और आशा कब खत्म होगा? आशा आशा तब खत्म होगा, यानी जैसे देखिए मान लीजिए कि आपकी शादी नहीं हुई है, तो आप आशा करते हैं कि मेरी शादी कब होगी, मेरी शादी होनी चाहिए, तो आप शादी करने का आशा करते हैं ना। तो अगर आपकी शादी हो चुकी है तो क्या आप आशा करते हैं कि मेरी शादी हो? नहीं, आपकी शादी हो चुकी है तो आप आशा नहीं करते कि मेरी शादी हो। वैसे ही जब यीशु मसीह आ चुका होगा और हमारा विश्वास भी खत्म होगा और जो आशा है हमारी उस पे, वो आशा भी खत्म हो जाएगी। जैसा कि रोमियो आठ चौबीस में लिखा है, आशा के द्वारा तो हमारा उद्धार हुआ है, परंतु जिस वस्तु की आशा की जाती है जब वो देखने में आए तो फिर आशा कहाँ रही। तो पौलुस यहाँ पर कह रहा है जब हम देख लेते हैं किसी चीज़ को तो आशा खत्म हो जाती है। तो जब यीशु आएगा, जब हम देख लेंगे तो आशा भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि जिस वस्तु को कोई देख रहा है उसकी आशा क्या करेगा। बिल्कुल सच है, जब यीशु को हम देखेंगे तो हमारी आशा भी खत्म हो जाएगी। तो पौलुस का पहला कुरिन्थी तेरह, विश्वास भी खत्म हो जाएगा, आशा भी खत्म हो जाएगा, लेकिन प्रेम सबसे क्या है, बड़ा है, क्योंकि प्रेम कभी ख़त्म नहीं होगा। ओके, और यही चीज़ पौलुस आठ में भी कह रहा है कि प्रेम कभी नहीं ख़त्म होगा, अनंत काल तक रहेगा, लेकिन भविष्यवाणियाँ और भाषाएं ख़त्म हो जाएगी, यानी समाप्त हो जाएंगी। एक बात हमें जाननी चाहिए कि पौलुस जब ये लिख रहा था तब पुराना नियम केवल था, नया नियम कंप्लीट नहीं हुआ था, नया नियम पूरा लिखा नहीं गया था। तो इसीलिए पौलुस बोलता है क्योंकि हमारा ज्ञान अधूरा है, क्योंकि पुराना नियम खाली था इनके पास, ओके, नया नियम कंप्लीट नहीं हुआ था और हमारी भविष्यवाणियाँ अधूरी। तो जो नया नियम का भविष्यवाणियाँ था, जैसा रेवलेशन का पुस्तक, वो भविष्यवाणियाँ भी नहीं था। ओके, केवल दानियल ने देखा था यीशु मसीह को कि वो राज कर रहा है, बादलों में आ रहा है, लेकिन वो जो भविष्यवाणियाँ थी दानियल की, वो भविष्यवाणियाँ दानियल की अधूरी थी। जैसा कि हम दानियल सात तेरह में पढ़ते हैं, मैंने रात को स्वप्न में देखा तो देखा मनुष्य के संतान सा कोई, यानी यीशु मसीह, आकाश के बादलों समेत आ रहा था और वह उस अति प्राचीन के पास पहुंचा और उसको वे उसके समीप लाए। तब उसको ऐसी प्रभुता, महिमा और राज्य दिया गया कि देश देश और जाति जाति के लोग और भिन्न भिन्न भाषा बोलने वाले सब उसके अधीन हो। उसकी प्रभुता सदा तक अटल और उसका राज्य अविनाशी ठहरा। तो दानियल ने जो ये भविष्यवाणी की थी, तो इस भविष्यवाणी में दानियल को एक विजन दिखा था। उस विजन में उसने एक मनुष्य के पुत्र जैसा, यानी इंसान जैसा किसी को देखा था। मनुष्य का पुत्र का अर्थ है यानी इंसान जैसा किसी को देखा था जो बादलों में आ रहा था, कोई कोई इंसान के बेटे जैसा, यानी इंसान जैसा था कोई। हाँ, तो इसीलिए यीशु मसीह अपने आप को मनुष्य के पुत्र के लिए सिर ढकने के लिए भी जगह नहीं है। यीशु मसीह अपने आप को इसीलिए बार बार मनुष्य का पुत्र क्यों कहता था? क्योंकि यीशु मसीह यही बता रहा था कि मैं वही हूं जिसके बारे में दानियल ने कहा था। खैर, हम लोग टॉपिक से भटक रहे हैं, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि ये जो भविष्यवाणियां हैं ये अधूरी है। दा, दानियल ने जो भविष्यवाणी की थी ये अधूरी है, ये पूरा कंप्लीट नहीं है, क्योंकि इसके बाद एक हज़ार साल राज करेगा यीशु, वो शैतान को एक हज़ार साल के लिए अतः कुंड में डाल देगा। ये सब और भी डिटेल्स है जो हमें रेवलेशन के पुस्तक यानी प्रकाशित वाक्य की पुस्तक में मिलती है। तो ये भविष्यवाणी अधूरी थी। तो इसीलिए पहला कुरिन्थी तेरह नौ में क्या कहता है पौलुस, क्योंकि हमारा ज्ञान अधूरा है और हमारी भविष्यवाणियां अधूरी। क्योंकि अभी तक जब पौलुस ये लिख रहा है, प्रकाशित वाक्य की पुस्तक नहीं आई थी, तो भविष्यवाणियां भी अधूरा था यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ बाइबल का बारे में बात हो रहा है, ओके। क्योंकि हमारा ज्ञान अधूरा है और ज्ञान भी अधूरा था क्योंकि पुराना नियम केवल था चेलों के पास, नया नियम टोटली कंप्लीट नहीं हुआ था, ओके। तो ये बाइबल का विषय में बात कर रहा है पौलुस। अब देखिए, अब सवाल ये उठता है कि ये जो आठ में जो पौलुस बोल रहा है कि भविष्यवाणियाँ समाप्त हो जाएंगी, भाषाएं भी जाती रहेंगी, तो ये कब होगा? ये कब होगा कि भविष्यवाणियाँ और भाषाएं जो हैं, anya bhasha बोल लो या अन्य anya bhasha बोल लो, ये कब खत्म होगा? सवाल ये है कि कब खत्म होगा। तो इसका उत्तर यहीं पर हमें मिलता है परंतु जब सर्वसिद्ध आएगा तो अधूरा मिट जाएगा। तो सर्वसिद्ध जब आएगा तो अधूरा मिट जाएगा। तो ये सर्वसिद्ध है कौन? कई कैरिज्मेटिक चर्च वाले कहते हैं कि ये जो सर्वसिद्ध है ये यीशु है, और जब यीशु का दूसरा आगमन होगा तब ये भविष्यवाणियाँ और ये भाषाएं यानी अन्य भाषाएं सब बंद हो जाएगा। तो अगर ये सर्वसिद्ध यीशु का दूसरा आगमन है तो भविष्यवाणियाँ और भाषाएं आज भी हैं, लेकिन अगर ये सर्वसिद्ध यीशु नहीं है और केवल परमेश्वर का वचन है यानी बाइबल है, तो आज भविष्यवाणियाँ और भाषाएं अन्य भाषाएं नहीं हैं। तो चलिए देखते हैं डिटेल्स में। यहाँ पर जो सर्वसिद्ध बोला गया है, ये जो सर्वसिद्ध है, अगर हम ग्रीक बाइबल में देखेंगे, ये देखिए, आ, ये भी फिलहाल इंग्लिश ग्रीक दोनों में है ये, तो कहाँ गया दसवां वचन, दैट इज़ परफेक्ट. ये जो परफेक्ट है, अंग्रेजी में परफेक्ट है और हिंदी में सर्वसिद्ध, लेकिन अगर हम इस ग्रीक में देखेंगे तो हम देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीक में टीलियोस, टीलियोस, ये जो शब्द है टीलियोस, ये टीलियोस क्या है देखिए, from complete in various applications of labour, growth, mental and moral character etcetera. नपुंसक लिंग, जैसे कि मेरे पास सपोज एक किताब है तो दिस इज़ अ बुक, तो बुक जो है, जो किताब जो होती है वो ना पुल्लिंग है ना स्त्रीलिंग है, वो क्या होता है नपुंसक लिंग। टीलियोस शब्द जो इस्तेमाल किया गया है ये उस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जा, किया जाता है जो नॉन लिविंग थिंग चीज़ों के ऊपर ये चीज़ इस्तेमाल किया जाता है जिसमें कोई जान नहीं है। ये तो साफ हो गया कि ये यीशु तो नहीं है, क्योंकि यीशु क्या है, एक मैस्कुलिन जेंडर है, मैस्कुलिन यानी पुल्लिंग। लेकिन यहाँ पर जो शब्द टीलियोस इस्तेमाल किया गया है वो केवल नॉन लिविंग थिंग यानी, अ, कोई, कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें जीवन नहीं है उन, उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। उदाहरण के लिए अब ये प्लास्टिक का खिलौना, इट्स अ प्लास्टिक टॉय, क्या ये पुल्लिंग है? क्या ये मैस्कुलिन जेंडर है? क्या ये पुल्लिंग जेंडर है? नहीं। क्या ये फेमिनिन जेंडर है? क्या ये स्त्रीलिंग है? नहीं। प्लास्टिक टॉय, तो ये क्या होगा? ये नपुंसक लिंग होगा, यानी न्यूटर जेंडर होगा इसका, न्यूटर जेंडर, प्लास्टिक टॉय। तो जिन चीज़ में जीवन नहीं होता उन्हें न्यूटर, यानी जो ये शब्द टीलियोस इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर सर्वसिद्ध के लिए, वो नॉन लिविंग थिंग के लिए है, जो कि क्या है, हंड्रेड परसेंट ये नया नियम बाइबल के बारे में बता रहा है, ना कि यीशु के बारे में। क्योंकि यीशु क्या है, क्या यीशु नपुंसक लिंग है? क्या वो न्यूटर जेंडर है? नहीं, यीशु के अंदर जीवन था, वो एक मर्द इंसान था, मैस्कुलिन जेंडर, मैस्कुलिन जेंडर।
तो ये टीलियोस जो ग्रीक जो शब्द है, हम जानते हैं कि नया नियम ग्रीक में लिखा गया था। यहाँ पर यीशु तो ये हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये नया नियम के विषय में ही पौलुस बोल रहा है कि जब सर्वसिद्ध आएगा तब अधूरा मिट जाएगा। अभी आगे और दिखाता हूँ आपको। तो अभी अभी हमने देखा पहला कुरिन्थी तेरह दस में जो सर्वसिद्ध शब्द इस्तेमाल किया गया है वो सर्वसिद्ध जो है वो नॉन लिविंग थिंग के लिए है। ओके, अब आगे पढ़ते हैं। ग्यारहवा, जब मैं बालक था, पौलुस बोल रहा है, जब मैं बालक था तो मैं बालकों की नाई बोलता था। तो पौलुस यहाँ पर शारीरिक बालकपन का बात नहीं कर रहा है, यह आत्मिक यानी प्रभु में बात कर रहा है। पौलुस प्रभु में बालक था यानी विश्वास में बालक था, तो, तो मैं बालकों की नाई बोलता था, बालकों का सा मन था, बालकों की सी समझ थी, परंतु सियाना हो गया तो बालकों की बातें छोड़ दी। तो पौलुस यहाँ पर विश्वास की बात कर रहा है। विश्वास में जब था वो बच्चे जैसा था, वो उसका इतना ज्ञान नहीं था, लेकिन अभी जब वो सियाना हो गया, विश्वास में आगे बढ़ा, तो बालकों जैसा बोलना छोड़ दिया उसने। ओके, अब देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अब, अब हम कैसे कह सकते हैं कि ये सर्वसिद्ध जो है ये यीशु नहीं बल्कि नया नियम है। ओके, हम कैसे कह सकते हैं? इसका उत्तर बारह में है। देखिए ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनिए और देखिए। अब हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है। अभी पौलुस यहाँ पर बोल रहा है कि हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है, अर्थात पौलुस का यहाँ पर कहने का मतलब है कि पुराना नियम तो अभी है हमारे पास, लेकिन अभी नया नियम हमारे पास नहीं है, तो पूरा ज्ञान हमारे पास नहीं है। तो इसीलिए प-, पौलुस यहाँ पर बोल रहा है कि प्रभु का पूरा ज्ञान हमारे पास नहीं है, आधा ज्ञान है, खाली खाली पुराना नियम है, नया नियम नहीं है। तो इसीलिए बोल रहा है अभी हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है, परंतु उस समय आमने सामने देखेंगे। तो यहाँ पर बहुत से, अ, बहुत से कैरिस्मेटिक चर्च वाले बा-, बोलते हैं कि जब यीशु आएगा, अ, तब हम आमने सामने देखेंगे। अरे ध्यान से सुनो, हाँ, अभी हमें, अ, दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है। यीशु को तो चेलों ने पहले देख लिया था, अच्छी तरीके से देखा, और यीशु क्रूस में चढ़ने के बाद जब वो जिंदा हुआ फिर भी वो चेलों के साथ बहुत दिनों तक रहा, बहुत दिनों तक रहा। तो यहाँ पर ये कैसे हो सकता है कि हम आमने सामने देखेंगे? यीशु को बोल रहा है ये नहीं, ये यीशु के बारे में बात नहीं हो रहा है। अ, जो अब पौलुस यहाँ पर बोल रहा है अभी हमें दर्पण में धुंधला सा दिखता है, तो अगर ये यीशु है कैसे धुंधला सा दिखता है? क्योंकि चेलों ने यीशु को तो देखा था, घूमा था, उसके साथ बैठे, उसके साथ खाए, उसके साथ पिए, उसके साथ घूमे, उसके साथ हर जगह गए। तो यहाँ पर ये यीशु का बात नहीं हो रहा है, ये नया नियम का बात हो रहा है। हाँ, अभी हमें दर्पण में धुंधला सा दिखता है क्योंकि पुराना नियम केवल था उनके पास, परंतु उस समय आमने सामने देखेंगे। ये नया नियम का बात तो बात हो रहा है। जब नया नियम आएगा तब हम, तब हम आमने सामने देख पाएंगे प्रभु का वचन। इस समय मेरा ज्ञान अधूरा है। देखा, तो यहाँ पर ज्ञान का बात हो रहा है, यानी प्रभु में जो ज्ञान है उसका, यानी वचनों का बात हो रहा है। यहाँ पर यीशु का बात नहीं हो रहा है, यहाँ वचनों का बात हो रहा है, यानी नया नियम का। इस समय मेरा ज्ञान अधूरा है, परंतु उस समय ऐसी पूरी रीति से पहचानूंगा जैसा मैं पहचाना गया हूँ। हाँ, तो अभी ये यहाँ पर जो है, ये जो दर्पण है, ये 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 परमेश्वर का वचन है। और जब नया नियम आएगा तब मैं पूरी तरीके से अच्छे से समझूंगा। मैं कैसे कह सकता हूँ कि जो पौलुस वहाँ पर दर्पण की बात कर रहा है वो परमेश्वर का वचन है? मैं कैसे कह सकता हूँ? सिंपल है, याकूब वन बाईस से पढ़ते हैं। परंतु वचन, देखो वचन का बात हो रहा है, ठीक है, परंतु वचन पर चलने वाल, वाले बनो, परंतु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं, जो अपने आप को धोखा देते हैं। क्योंकि जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला ना हो तो वह उस मनुष्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुंह दर्पण में देखता है। देखा, यहाँ पर दर, यहाँ पर दर्पण है कि नहीं है? देखिए, तो यहाँ पर वचन जो है वो दर्पण है, क्योंकि वचन हमें दिखाता है कि हम कैसा जीवन जी रहे हैं। तो जो वचन है वो दर्पण है। तो पौलुस वहाँ पर परमेश्वर का वचन के विषय में बात कर रहा है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। इसलिए कि वह अपने आप को देखकर चला जाता और तुरंत भूल जाता है कि मैं कैसा था। पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सिद्धता व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है वो अपने कामों, कामों में इसलिए आशीष पाएगा कि सुनकर नहीं, यानी वचन सुनकर नहीं, पर वैसा ही काम करता है। तो यहाँ पर जो दर्पण है, तो यहाँ पर जो दर्पण है वो परमेश्वर का वचन है, जो हमें दिखाता है कि हम कैसा जीवन जी रहे हैं। जब हम आईना देखते हैं तो हमें साफ-साफ पता चलता है मेरा आँख कहाँ है, नाक कहाँ है, मुंह कहाँ है, हाँ, एक पिंपल निकला है कि नहीं, हाँ, तो हमें पता चलता है ना। तो यहाँ पर परमेश्वर का वचन है एक आईने की तरह, एक दर्पण की तरह। तो यहाँ पर पौलुस जो बोल रहा है बारह में, अभी हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है, यानी अभी परमेश्वर का जो वचन है, दर्पण यानी वचन, अभी जो परमेश्वर का वचन है वो धुंध, वो आधा है, धुंधला है, यानी पुराना नियम केवल था, नया नियम नहीं था। लेकिन क्या बोल रहा है सुनो आगे, परंतु उस समय आमने सामने देखेंगे, उस समय आमने सामने हमें वचन मिलेगा। हाँ, इस समय मेरा ज्ञान अधूरा है, इस समय मेरा ज्ञान अधूरा है, पौलुस बोल रहा है। देखा, यह वचन का यानी परमेश्वर का वचन का जो ज्ञान है वो अधूरा है, क्योंकि पुराना नियम केवल था चेलों के पास। परंतु उस समय ऐसी पूरी रीति से पहचानूंगा जैसा मैं पहचाना गया हूँ। तो पौलुस क्या बोल रहा है, जब, जब नया नियम आएगा तो पूरी, पूरे तरीके से मैं पहचान लूँगा कि प्रभु क्या चाहता है क्या नहीं चाहता, ये सब पहचान लेगा वो, क्योंकि नया नियम पूरा होगा ना उस टाइम में, कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो वचन और दर्पण है, यहाँ पर ये टोटली आठ से तेरह तक अगर, अगर हम पढ़ेंगे, यहाँ पर परमेश्वर के वचन के विषय में बात हो रहा है, ना कि यीशु का दूसरा आगमन का। क्योंकि दर्पण जैसा हमने देखा, जो दर्पण है वो दर्पण परमेश्वर का वचन है। एक बार फिर से पढ़ दूं, चलो पढ़ ही देता हूँ। क्योंकि जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला ना हो तो वह उस मनुष्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुंह दर्पण में देखता है, स्वाभाविक मुंह दर्पण पर देखता है, सिंपल। तो अब ये साबित हो गया कि ये जो है ये परमेश्वर का वचन यानी नया नियम के बारे में पौलुस बोल रहा है कि जब नया नियम आएगा हमारे पास, क्योंकि अभी हमें दर्पण में धुंधला सा दिखाई देता है, यानी पुराना नियम था, नया नियम नहीं है। जब नया नियम आएगा तो हमारा ज्ञान पूरा हो जाएगा और हमारी भविष्यवाणियाँ भी पूरी हो जाएगी, यानी भविष्यवाणियाँ, anya bhasha, ये सब बंद हो जाएगा जब नया नियम आएगा। तो अब बात ये आती है कि जब नया नियम आ चुका है हमारे पास, तो कैसे ये लोग जो पास्टर्स हैं भविष्यवाणियाँ कर रहे हैं, ये लोग anya bhasha बोल रहे हैं, कैसे? तो इसका जवाब मत्ती 7:22 में, कैसे वो लोग ऐसा कर पा रहे हैं। उस दिन बहुतेरे मुझसे कहेंगे, हे प्रभु हे प्रभु, क्या हमने तेरे नाम से भविष्यवाणियाँ नहीं की? तो इनके पास भविष्यवाणियों का शक्ति होगा, ठीक है। अब वो कैसे होगा वो नहीं, वो हमें नहीं पता, लेकिन प्रभु यीशु खुद कह रहे हैं कि उन, उनके पास होगा वो शक्ति। और तेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत अचंभे के काम नहीं किए, यानी चिन्ह चमत्कार नहीं किए, इसका अर्थ यह है, ओके। तो मैं उनसे खुलकर कह दूंगा कि मैंने तुमको कभी नहीं जाना। कभी जाना ही नहीं है प्रभु ने, जानने का तो छोड़ दो, वो कभी जाना ही नहीं है, कभी भी कभी नहीं जाना। हे कुकर्म करने वालों, मेरे पास से चले जाओ। तो यहाँ पर हमें साफ पता चल रहा है कि उनके पास शक्तियाँ होंगी, वे चम-, वे चिन्ह करेंगे, चमत्कार करेंगे, बड़े-बड़े काम करेंगे, उनके पास ये शक्तियाँ होंगी। तो जो पहला कुरिन्थी 13:8 से 13 में हमने पढ़ा कि वहाँ पर पौलुस नया नियम के विषय में बात कर रहा है, नया नियम के विषय में कि जब नया नियम आएगा तब ये जो चिन्ह चमत्कार, भविष्यवाणियाँ, anya bhasha सब बंद हो जाएगा, सीज हो जाएगा। क्योंकि उसके पीछे का कारण यही था, नया नियम लोगों के पास नहीं था तो उसका ज़रूरत था ना भविष्यवाणी करना, ताकि चर्च बिल्ड हो, वो देख के लोग विश्वास करें। हाँ, लेकिन आज जब बाइबल दुनिया की हर भाषा में बाइबल आज है, तो क्या ज़रूरत है आज चिन्ह चमत्कार और भविष्यवाणी करने का? तो ये लोग कैसे कर रहे हैं, जो पास्टर जो आज है वो कैसे anya bhasha बोलते हैं, चिन्ह चमत्कार करते हैं, भविष्यवाणियाँ करते हैं, ये लोग कैसे कर, कैसे कर पा रहे हैं ऐसा? तो ये वही लोग हैं यीशु से, जो यीशु से कहेंगे कि प्रभु हमने तेरे नाम से भविष्यवाणियाँ की, बड़े-बड़े काम किए, तो प्रभु कहेगा तुम कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानता, हे कुकर्मियों मेरे पास से दूर हो जाओ। क्योंकि प्रभु क्यों ऐसा कहेगा? क्योंकि ये लोगों को लूटते हैं। anya bhasha, ये सब भविष्यवाणियाँ, चम-, चिन्ह चमत्कार, ये, ये सब बंद हो चुका है, टोटली बंद हो चुका है। हाँ, क्योंकि नया नियम आ चुका है हमारे पास। हम देखते हैं पौलुस बोलता है ना, मेरा ज्ञान अधूरा है, जब सर्वसिद्ध आएगा तो अधूरा पूरा हो जाएगा, भविष्यवाणियाँ भी पूरी हो जाएगी। तो आज बाइबल यानी नया नियम हमारे पास है तो वो सब पूरा हो चुका है, अभी नहीं है ये सब आशीषें, सब सीज हो चुका है। मेरे प्रिय प्रभु यीशु मसीह आपको ज्ञान बुद्धि में और बढ़ाए। जो भी मैंने वचन दिए लिखिए और खुद से भी पढ़िए, ठीक है। यीशु मसीह आप सबको आशीष दे, ज्ञान में और बढ़ाए। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय मसीह की।